Good morning friends. आइए आज हम लोग देखते हैं history class class ten history का lesson three making of the global world. इसकी फर्स्ट पार्ट ऑलरेडी हम लोगों को कंप्लीट कर लिए हैं, तो उसी लेसन थ्री का सेकंड पार्ट इस द इंटर वार इकोनॉमी तक देखते हैं। Three point point number three, heading three, the inter war economy. और इस लेसन का फर्स्ट पार्ट आप लोग ऑलरेडी दे, देख लिया होगा और इसी लेसन के सेकंड पार्ट को हम लोग देखते हैं। आपको ये वीडियो अच्छा लगेगा तो सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा हमारे। देन देखते हैं the inter war economy. Inter war economy means nineteenth century की, मीन्स नाइनटीन्थ सेंचुरी में जो एक्चुअली हम लोग फर्स्ट वर्ल्ड वार और उसी का इफेक्ट मीन्स ग्लोबल मार्केट में, नहीं तो पूरे वर्ल्ड की इकोनॉमी में फर्स्ट वर्ल्ड वार से क्या क्या प्रभाव हुआ है, इकोनॉमी को एक ऐसे इफेक्ट किया है, इसके बारे में हम लोग इस लेसन में देखते हैं। हम लोग जानते हैं कि फर्स्ट वर्ल्ड वार जो नाइनटीन फोर्टीन में शुरू हुआ था यूरोप में, ये वर्ल्ड वार में आप first war time nineteen fourteen first world war शुरू हुआ था तो टू पावर था यूरोपियन कंट्रीज़ के बीच में। यूरोपियन कंट्रीज़ आपस में लोग टू ग्रुप होकर के फर्स्ट एक ग्रुप को अलाइस कहते हैं, दूसरे ग्रुप को एलाइस बोलेगा तो उसमें ब्रिटेन, फ्रांस, रशिया एंड फिर बाद में यूएस भी उस उन लोगों का साथ ज्वाइन किए थे। और ये ऑपोजिट साइड को सेंट्रल पावर कहता था। Central power Germany, Austria and Ottoman Empire थे, Ottoman Turkey. Main Germany, Austria, Hungary and Ottoman Turkey था। ये ती दो ग्रुप के बीच में जो युद्ध हुआ था, इसी को हम लोग वर्ल्ड वार, मतलब ये लोग आपस में पहले यूरोप के बीच में जो युद्ध शुरू हुआ है, फिर पूरे वर्ल्ड इसमें पार्टिसिपेट करना पड़े हैं। और जब लड़ाई शुरू हुआ था उस समय सोचे कि ये लोग नवंबर तक नहीं तो दिसंबर लास्ट तक ये वार ख़त्म हो जाएगा, लेकिन ये वार कंटिन्यू चला है कि लास्ट फोर इयर्स तक, नाइनटीन नाइनटीन तक फर्स्ट वर्ल्ड वार कंटिन्यू चला है। मतलब नाइनटीन फोर्टीन अगस्त फोर्टीन को वो जो लड़ाई शुरू हुआ है, लेकिन इसको जो एंड हुआ है नाइनटीन नाइनटीन को।
ഇംഗ്ലീഷിൽ വായിച്ചു പറ.
The first world war was means fighting involve the world's leading industrial nations थे। मतलब इसी का ये वर्ल्ड वार में आपस में लीडिंग इंडस्ट्रियल नेशन थे, वो लोगों का बीच में भी लड़ाई हुआ है, उसी का जो प्रभाव तो वो ज़रूर पूरे वर्ल्ड में हुआ है। और इसमें the world this war thus the first modern industrial war भी कहते हैं, क्योंकि इसमें it saw the use of machine gun, tank, aircraft, chemical weapons etcetera. ये फर्स्ट वर्ल्ड वार का विशेषता ये तो इसी को फर्स्ट इंडस्ट्रियल वार कहते हैं। इसका कारण इसी में फर्स्ट बार जो मशीन गन, टैंक, एयरक्राफ्ट में केमिकल वेपन्स ये सब यूज़ किया है। और इस बार में to fight the war millions of soldiers had to recruited from around the world and moved the front line on large ship and trains. पूरे वर्ल्ड से लोगों को इस वार के लिए रिक्रूट किया गया है। अलग अलग कंट्री से सोल्जर्स को रिक्रूट किया गया है। उसी में लोग ट्रेन में, जहाज में, सब अलग अलग कंट्री से दूर दूर से भी सैनिक लोगों को इसके लिए पहुंचा दिया है। और इसमें the scale of death and destruction nine million dead कहा जाता है। नाइन मिलियन लोग इस युद्ध में मर गए हैं और twenty million, more than twenty million लोग इंजर्ड हो गया, घायल हो गया। और इस युद्ध का यही इतनी डिस्ट्रक्शन हुआ है, इतनी लोग उस पर मर गए हैं। और इसी में एक मेन मैटर ही है इसी युद्ध कैसे इंडस्ट्री को नहीं तो ग्लोबल वर्ल्ड को नहीं तो ग्लोबल मार्केट को कैसे इफेक्ट किया है। देखिएगा इसमें समस्या यही हुआ, most of the killed and maimed were men of working age. इस युद्ध में जितने लोग मर गए हैं जो एबल्ड पर्सन मीन्स जो वर्किंग कंडीशन, वर्किंग कैपेसिटी थे, मतलब अच्छे हेल्थी पीपल थे, वो लोग युद्ध में मारे गए हैं। और these death and injuries reduced the able bodied workforce of in Europe. समस्या यही हुआ है जो अच्छे काम करने लायक हैं, अच्छा स्वस्थ है, जवान लोग हैं, सब ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो युद्ध में मारे गए हैं, उसके अनुसार कम कर काम करने वाले हैं, अच्छे वर्क फोर्स यूरोप में कम हो गया है। With fewer members within the family household income declined after the war. इसी कारण से क्योंकि जिस जो घर पर अच्छे व्यक्ति हैं, अच्छे काम करने लायक हैं, युद्ध में चले गया है, कुछ लोग युद्ध में मरे भी गए हैं और बाकी लोग युद्ध में काम कर रहा है, तो फैमिली में मेंबर लोग मतलब काम करने लायक जो मेंबर कम हो गया है। जो मन बूढ़े आदमी बचा है, चिल्ड्रन बच्चे और लेडीज़ बचा है। तो इसलिए काम करने मतलब एक एक फैमिली का हाउस होल्ड इनकम धीरे धीरे कम होने लगा है। और दूसरी बात है कि during the war industries were reconstructed to produce war related goods. Industry सब में रीस्ट्रक्चर किया गया है, क्योंकि जो पहले कौन सा एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट बनाता होगा, नहीं तो दवा बनाता होगा, जो केमिकल्स बनाता होगा, लेकिन ये इंडस्ट्री का पूरा प्रोडक्शन एकदम वार रिलेटेड गुड्स में बदल दिया है, क्योंकि वार के लिए जो ज़रूरी है वही सामान इंडस्ट्री सब उसी को प्रोड्यूस करने लगा है। Entire society were also reorganised for war, क्योंकि पूरे वार के लिए सारे सोसाइटी इसके लिए रीऑर्गेनाइज किया है। इसका कारण जो आदमी लोग सब युद्ध करने के लिए चले गए, women stepped in to undertake jobs early only men were expected to so. जो इसीलिए आदमी लोग युद्ध के लिए चले गए तो घर परिवार संभालना जिम्मेदारी लेडीज़ का हो गया है। इसलिए जो आदमी कर सकते हैं वही काम करने के लिए आत्म लेडीज़ जो मजबूर हो गया है। और इसे the war led to snapping of economic links between of the world's largest economic powers which were now fighting each other to pay for them. So Britain borrowed a large sum of money from the US banks as well as the US public. Thus the war transformed the US from being an international debtor to an international creditor. और इस पे वार के लिए जितनी खर्च लगा है, जितना पैसे की ज़रूरत पड़े है, तो ब्रिटेन ने क्या किया, यूरो यूएस से पैसा उधार लेने लगे हैं, बोरो किया है। तो यूएस बैंक से और यूएस पब्लिक से भी मनी लेने लगे हैं, मतलब उधार लेने लगा। ऐसा धीरे धीरे वार खत्म हो गया, तब तक यूएस ने एक बहुत बड़े क्रेडिटर बन गया, पूरे वर्ल्ड में लोगों संपत्ति हो गया है। और US in the citizens owned more overseas asset than foreign government and citizens owned in the US. और जैसे पूरे वर्ल्ड में इन लोगों का संपत्ति होगी। और then post war recovery, Post war economic recovery proved difficult. Britain, which was the world's leading economy in the pre-war period, in particular faced a prolonged crisis. Actually, Britain, uh, which was the world's leading economy, ये प्री वार पीरियड, वार के पहले ब्रिटेन तो लीडिंग इकोनॉमी था, लेकिन इनको एक बहुत बड़े प्रॉब्लम को फेस करना पड़े, क्योंकि, उम, ये वार के बाद पूरे वर्ल्ड से मीन्स सबसे, उम, एक इम्पोर्टेंट प्रॉब्लम यही हुआ है। While Britain was preoccupied with war, industries had developed in India and Japan. After the war, Britain found it difficult to recapture its earlier position of dominance in the Indian market and to compete with the Japan internationally. इसे इंडियन मार्केट में से, अम, इनको अच्छा खासा खासा पैसा कमाते रहते थे और ये जापान में और इंडिया से इनकी, उम, वार के पहले ये ब्रिटेन ने इसको एक अच्छा इंडस्ट्री बना कर रखा था, लेकिन इसके लिए जो वार ख़त्म हो गया है तब तक अपनी, उम, इन लोग क्योंकि इनका पूरा ध्यान वार में चले गए थे तो इंडस्ट्री के लिए उतना इम्पोर्टेंस मतलब उतनी ध्यान नहीं दे पाए। उसके अनुसार जापान से फिर इनको कॉम्पिटिट करना पड़ा, थोड़ा तो मुश्किल हो गया है। This mean that the end of the war Britain, uh, with huge international internal debt. और ये वार ख़त्म हो गया है तब तक ब्रिटेन को एक बहुत ज़्यादा कर्ज लग गया, मतलब एक कर्जदार हो गए, बहुत बड़े कर्ज में चले गए थे। और, और सेकेंड पैराग्राफ में भी देखिएगा, उम, at the same time the government reduced bloated war expenditure to bring them into the line with peace time revenues. और ये वार की खर्चा हुआ है उसी को रिड्यूस करने के मतलब उस समय की खर्चा गवर्नमेंट ने अपनी, अ, इनकम को, उम, मेंटेन करने के लिए, नहीं तो एक्सपेंडिचर ये दोनों मेंटेन करने के लिए इन्होंने क्या, अ, गव-, ब्रिटिश गवर्नमेंट ने, अम, वर्कर्स को मीन्स पहले जो जॉब, उम, जो लोग, जो लो, जो लोग जॉब करते थे, गवर्नमेंट सर्विस करते थे, उसमें से बहुत लोगों को हटा दिया गया है। मतलब every five British workers was out of work, मतलब एवरी फाइव में one in every five British workers was out of work बोले हैं, क्योंकि, अ, पाँच लोगों में से एक लोग का काम जरूर हटा दिया गया है, नहीं तो ख़त्म हो गया है। और इसी कारण से anxiety and uncertainty about work become enduring part of post war scene से पूरे सोसाइटी में एंग्जाइटी और ये सब अनसर्टेनिटी सब जो समस्या फंस गए हैं। मतलब आदमी लोगों जो जो काम पाँच लोगों में से एक का काम ख़त्म हो गया है, मतलब लोगों को इनकम तो एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है कि फैमिली को चलाना है तो इनकम चाहिए, वो इनकम ख़त्म हो गया, जॉबलेस हो गया है। यही उस समय की समाज में का मीन्स ब्रिटेन में की एक बहुत बड़े प्रॉब्लम हो गया है। दूसरी एक बात इसमें वो कहे हैं एक matter, before the war Eastern Europe was a major supplier of wheat in the world market. War के पहले ईस्टर्न यूरोप एक वीट के एक बहुत बड़े सप्लायर था और इसमें when the supply was disrupted during the war, wheat production in Canada, Canada, America and Australia expanded dramatically. War की बाद मीन्स ये यूरोपियन कंट्री वार के पहले अच्छे से वीट की सप्लायर बनता था पूरे वर्ल्ड मार्केट में, लेकिन वार ख़त्म हो गया है तब तक ये वार के कारण से अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया इन लोगों से इनको क्यों ये लोग अपने प्रोडक्शन क्या किया ऑटोमेटिकली बढ़ा दिए हैं। और but once the war was over production in in Eastern Europe but यही Europe revived and created a glut in wheat output. Means market में इस तरह अमेरिका, कनाडा और ऑस्ट्रेलिया सब वीट की प्रोडक्शन बढ़ा दिया है, उसके कारण से सामान ज़्यादा मार्केट में आ गया है। उस तरह ज़्यादा सामान आ गया है तो प्राइस क्या होता है, डिमांड कम हो जाएगा तो ऑलरेडी ऑटोमेटिकली प्राइस की जो ग्राफ ऊपर हो जाते हैं, मतलब बढ़ते जाएगा। प्राइस बढ़ गया लेकिन ये सामान की दाम कम हो गया क्योंकि मार्केट में ओवर हो गया है, जो जितना ज़रूरी है उससे ज़्यादा सामान मार्केट में आ गया है तो प्राइसेस कम होने लगा है। Rural incomes declined and farmers fell deeper into debt. इस तरह जो इनकम कम हो गया है मार्केट में, क्योंकि जो फार्मर्स को अपनी प्रोडक्ट का दाम मतलब उनके एक्सपेक्टेड दाम नहीं मिलता है तो ऑटोमेटिकली इन लोग का इनकम कम हो जाते हैं। उस तरह रूरल इनकम कम हो गया है और फार्मर्स बहुत बड़े डीप डेप्ट में, कर्ज में चले गए हैं।
Then point number three point three, rises of rise of mass production and consumption. Mass production के बारे में ये फर्स्ट हम लोग कहे हैं, फर्स्ट वर्ल्ड वार ख़त्म हो गया है तो यूएस को एक फ़ायदा हुआ है, क्योंकि यूएस एक इम्पोर्टेंट कंट्री कंट्री जैसे डेवलपमेंट हुआ है, वो ये लोग कैसे कैसे प्राप्त किया है इसके बारे में देखते हैं। उसमें का एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है mass production. Mass production means क्या होता है? मास प्रोडक्शन मीन्स जैसे मशीनरी की सहायता से ज़्यादा प्रोडक्शन, मतलब एक ही यूनिट का प्रोडक्शन अधिक कर देते हैं तो इसको हम लोग मास प्रोडक्शन कहते हैं। इसमें एक एग्जाम्पल कहते हैं मास प्रोडक्शन कैसे किया है। जो यूएस की 1920 इन बिकेम एक स्पेशल फीचर है production in the US. A well known pioneer of mass production was the car manufacturer Henry Ford. तो इसमें कहते हैं एक मास प्रोडक्शन सबसे अच्छे तरीके से पहले सक्सेसफुली किया हुआ एक व्यक्ति है, फेमस कार प्रोडक्टर प्रोड्यूसर जो हेनरी फोर्ड। फोर्ड कंपनी की कार के बारे में हम लोग सुने हैं। इसमें हेनरी फोर्ड की फोर्ड जो कैसे लोग कार की प्रोडक्शन बढ़ा दिया है, मतलब मास प्रोडक्शन इन लोगों में सक्सेसफुल किया है, इसके बारे में दिए हैं। इन्होंने क्या किया है कि ये कन्वेयर बेल्ट से स्लॉटरिंग हाउस में कन्वेयर बेल्ट यूज़ करता था अमेरिका में, डेट्रॉइट में, और वहाँ पे ये कन्वेयर बेल्ट से कैसे काम चलाते हैं इसके अनुसार इन्होंने यही देख करके अपनी एक कार कंपनी में, ये डेट्रॉइट में कार कंपनी लगा दी, न्यू कार प्लांट लगा करके वहीं पे भी एक कन्वेयर बेल्ट का एस्टैब्लिशमेंट किया है वहाँ पे। और उस कन्वेयर बेल्ट के द्वारा इन्होंने सामान को प्रोड्यूस करना और असेंबलिंग करना शुरू कर दिए हैं। और देखिए इनके यही he realised that the assembly line method would allow faster and cheaper way of producing vehicles. ये असेंबली लाइन मतलब असेंबली लाइन मीन्स ऐसे कहते हैं एक एक प्रोडक्ट एक जगह पर एक प्रकार की प्रोडक्ट बनाएगा, केवल उसी का ही प्रोडक्शन होते रहेंगे और उस तरह अलग अलग जगह प्रोडक्ट को एक एक यूनिट पे बना देंगे। इसके बाद एक एक यूनिट से ये कलेक्ट करके इसको असेंबलिंग किया जाता है। उस तरह प्रोडक्शन करेगा तो ये प्रोडक्शन फास्ट हो जाएगा, इनको समझ में आ गया है। दूसरी बात है कि जैसे कन्वेयर बेल्ट के सामने खड़े होकर के काम करने वाले को फास्ट काम करना पड़ेगा, क्योंकि इनके सामने से एक एक पास करते रहेंगे, उसके अनुसार इनको उसके बीच में एक ब्रेक लेने का, नहीं तो आपस में बात करने का समय नहीं मिलेगा। और इसलिए इनकी प्रोडक्शन एकदम अच्छे, एकदम कंटिन्यू चलते रहेंगे। और इस कारण से क्या है, कन्वेयर बेल्ट के सामने खड़ा होकर के काम कराना इनके लिए समझ में आ गया कि यही एक अच्छा सिस्टम है। और ये उसी सिस्टम ने इनको अपनी कंपनी में लगा करके ये प्रोडक्शन करवा दिया है। और ये हेनरी फोर्ड की car came off the assembly line in at a three minute intervals. ये थ्री मिनट के बीच में एक कार की प्रोडक्शन होता था, उस तरह स्पीड हो गया, स्पीड अप हो गया इनके पूरे काम। और ये the first model, the first T model Ford was the world's first mass production produced car. और इसलिए इनकी फर्स्ट मास प्रोड्यूस्ड कार है द टी मॉडल फोर्ड। और इनका देखा देखी ये यूएस में दूसरे दूसरे कंपनी भी यही कन्वेयर बेल्ट का सहायता से मास प्रोडक्शन करना शुरू कर दिए हैं। और इनकी प्रोडक्शन ये क्या किया है, नाइनटीन फोर्टीन तक इनकी प्रोडक्शन तो हाई हो गया, मतलब ये बहुत अच्छे इनकम बहुत अच्छे खासे कमाए हैं। और उसके साथ में लेकिन इनकी एम्प्लॉयज़ के बीच में एक प्रॉब्लम हुआ है, इस तरह कन्वेयर बेल्ट के सामने खड़े होकर के काम करने के लिए ये लोग कुछ लोग को बहुत कठिन लगा है, हार्ड लगा है। तो बहुत लोग काम छोड़कर निकलने लगा है। तो इन्होंने क्या किया है, अपनी इनकम मतलब जो मजदूरी डबल कर दिया है। और इनकी कंपनी में कोई भी ट्रेड यूनियन लगाना भी ये मना कर दिया है। दो काम ये टाइट कर दिया है अपने एम्प्लॉयज़ का, एम्प्लॉयज़ का वेजेस डबल कर दिए और इसके बाद ये ट्रेड यूनियंस बंद कर दिया है। और इसके बाद ये अपनी कंपनी को एकदम अच्छे खासे से काम, काम चला दिए हैं। और इनका देखिए देखिए पूरे वर्ल्ड पहले ही पूरे यूएस में ये फोर्ड की industrial practice spread in the US. They were also widely copied in Europe in the 1920s. Mass production lowered cost and the prices of engineered goods. इस तरह ये पहले यूरोप में इनके पूरे काम देखा देखी बाकी करने लगा है पूरे मास प्रोडक्शन। इस तरह प्रोडक्शन बहुत फास्ट हो गया है और इस तरह प्रोडक्शन होता है तो इनकी मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट भी कम हो जाता है, इसलिए प्राइस भी कम हो गया है। और ये कॉस्ट कम हो गया है मतलब प्राइस सामान को दाम कम होने लगे हैं तो आदमी लोग ज़्यादा ज़्यादा सामान परचेस करना शुरू कर दिए हैं। देखिएगा यूएस में car production 2 million in 1919 to more than 5 million in 1929। 1919 में 2 मिलियन कार की प्रोडक्शन होता था उस जगह पर 1929 हो गया है तो ये 5 मिलियन हो गया है। और उसके अलावा refrigerator, washing machine, radio, gramophone players, ये सब भी इस तरह जो मास प्रोडक्शन के लिस्ट में आ गए और सामान का प्रोडक्शन भी अच्छे से हो रहा है और आदमी लोग इसके लिए लोन लेकर भी घर बनाना, इस तरह सामान लेना भी शुरू कर दिया है। जैसे प्रोडक्शन होता है तो उस तरह कंपनी में काम करने वाले को अच्छे इनकम मिल रहा है, वो लोग भी उसके अनुसार इन लोगों का लिविंग कंडीशन भी बेटर हो जाते हैं। लिविंग कंडीशन बेटर हो जाएगा तो उससे अच्छा अच्छा सामान भी खरीदेंगे, ज़मीन लेंगे, घर बनाएंगे, ऐसा सब काम शुरू किया है। इसके लिए बहुत लोग बैंक वाले भी लोन देने के तैयार हो गया। लोग large investing investment in housing and household goods. Um, in 1923, US resumed exporting capital to the rest of the world and became the largest overseas lender. और 1923 हो गया तब तक यूएस ने एक्सपोर्टिंग कैपिटल बना हो गया है to the rest of the world and largest overseas lender हो गया। मतलब ये लोग दूर दूर देश के लोगों के लिए भी सामान तैयार करके बेचने लगे और उसके साथ साथ में ट्रेड मीन्स ओवरसीज ट्रेड किया है। ओवरसीज ट्रेड से ये लोग अच्छे कमाए भी हैं। तो देखिएगा, all this however proved too good to last. By 1929, the world would be plunged into a depression such as it had never experienced before. लेकिन ये 1929 तक सब काम अच्छा से चल रहा था, लेकिन इसके बाद पूरे वर्ल्ड एक प्रॉब्लम है, मीन्स एक ग्रेट डिप्रेशन में चले गए हैं। द ग्रेट डिप्रेशन मीन्स एक बहुत बड़े इकोनॉमिक क्राइसिस। ये इकोनॉमिक क्राइसिस कैसे हुआ है इसके बारे में देखिएगा। ये पूरे वर्ल्ड इस तरह एक इकोनॉमिक प्रॉब्लम को फेस करना पड़े, इसी को हम लोग ग्रेट डिप्रेशन कहते हैं। और ये began around 29 and lasted till the mid of 1930s. During this period, most part of the world experienced catastrophic declines in production, employment, income and trade. क्योंकि इसी पीरियड को पूरे वर्ल्ड फेस करना पड़े, प्रोडक्शन में प्रॉब्लम हुआ है, एम्प्लॉयमेंट में प्रॉब्लम हुआ है, इनकम और ट्रेड में भी प्रॉब्लम हुआ है। और The depression was caused by a combination of several factors. ये डिप्रेशन के कारण सेवरल फैक्टर्स, अलग अलग रीजंस था इसके लिए, और इसके बारे में देखते हैं क्या क्या reason. First, agricultural over production remained a problem. First problem था एग्रीकल्चरल ओवर प्रोडक्शन। ये एग्रीकल्चरल ओवर प्रोडक्शन कैसे हुआ है, नहीं तो इसके बारे में हम लोग देखते हैं। This was made worse by falling agricultural prices. As prices slumped and agricultural income declines, farmers tried to expand production and bring larger volume of produce to the market to maintain their overall income. सामान की दाम कम हो गया है तब, उम, मतलब हम लोग को पहले ही बोल दिया है second world sorry first world war ख़त्म हो गया तब तक सामान की जो दाम कम हो गया था, और ये सामान का दाम कम होने लगा तब की प्रॉब्लम फार्मर्स अपनी लॉस को मतलब सामान जो इनकम को मेंटेन करने के लिए लोग और ज़्यादा प्रोडक्शन कर दिए हैं, अपनी प्रोडक्शन एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन को और बढ़ा दिया है, और बढ़ा दिया है तो ज़्यादा से ज़्यादा पहले से भी ज़्यादा सामान मार्केट में आने लगा तो प्राइस फिर और कम हो गया है, और यही सिचुएशन और प्राइस कम होने लगे हैं और इसे मार्केट में बहुत सारे सामान आ गया है कि इसी किसी को नहीं चाहिए, उस तरह पूरा एकदम मार्केट भर गया था। Farm produce rotted for a lack of buyers, जैसे जो खरीदने वाले नहीं था इसी कारण से मतलब किसी को नहीं चाहिए तो सामान तो उस तरफ फंस गया और लास्ट ख़राब होने लगे हैं। यही एक रीज़न है ग्रेट डिप्रेशन का, मतलब agricultural over production. The next reason, next reason है बहुत सारे countries financed their investment through loans from US. US से लोन लेकर अपनी अपनी कंपनी लगा दिए हैं, अपनी बिजनेस स्टार्ट किए थे। लेकिन while it was often extremely easy to raise loans in the US when the going was good, US overseas lenders panicked at the first sign of trouble in the first half of 1928. और जो बहुत सारे कंपनियां एक एक कंट्री की बहुत कंपनियां ऐसे यूएस से मतलब अमेरिका से लोन लेकर के अपनी कंपनी स्टार्टिंग किए थे, बिजनेस शुरू किए थे, लेकिन सब सही से जाएगा तो सही से चल रहा तो ये लोन वापस जमा करने में इन लोगों को कोई समस्या नहीं था। लेकिन प्रॉब्लम यही हुआ है जैसे ग्रेट डिप्रेशन का जो साइन आने लगे हैं, मतलब उसका धीरे धीरे इसका प्रॉब्लम शुरू हो गया है, तब तक आदमी लोगों ने समझ गया कि मतलब यूएस लेंडर्स जो उधार देने वाले समझ गए कि पहले वाले डिप्रेशन की जो साइंस देखे हुए हैं, ये लोग लोन हाफ कर दिया है। पहले जो जितना लोन देते थे उस तरह लोन कम कर दिया है। लोन अमाउंट वन बिलियन से ये धीरे धीरे एक ईयर के अंदर एक केवल वन वन बाई फोर हो गया है। मतलब जो पहले जितना बिलियन डॉलर जो देता था वन बिलियन से धीरे धीरे इसमें का वन बाई फोर कम, केवल उतना ही लोन के अमाउंट कम कर दिए हैं। तो इस तरह लोन कम कर दिए तो जो जो कंपनियाँ सब लोन से काम चलाने की कोशिश किए थे, इस्टेब्लिश किए थे, लेकिन बाकी पैसा नहीं मिल रहा था, नहीं तो बाकी अमाउंट नहीं मिल पाए तो इन लोग का काम रुक गया, बहुत लोगों का काम फंस गया और इस तरह एक बहुत बड़े क्राइसिस में चले गए। The withdrawal of US loans affected much of the rest of the world, though in different ways. अलग अलग रीति से इन लोग ये जो लोन सिस्टम कम कर दिया है तो पूरे वर्ल्ड को इसी को अफेक्ट अफेक्ट हुआ है, इसका प्रभाव पड़ा है। यूरोप में का बहुत सारे बैंक सब कोलैप्स हो गया है, करेंसीज ब्रिटिश पाउंड का दाम कम, जो ब्रिटिश करेंसी का वैल्यू कम हो गया है। लैटिन अमेरिका जैसे एल्सवेयर में बहुत सारे सारे एग्रीकल्चरल रॉ मटेरियल का ये सब प्राइस कम हो गया। The US attempt to protect its economy in the depression by doubling import duties also dealt another severe blow to the world trade. और यही प्रॉब्लम को सोल्व करने के लिए ब्रिटिश यूएस कंपनियाँ ने क्या किया है, जो इकोनॉमिक मैंने import duties import duty double कर दिए हैं, तो वही एक दूसरी प्रॉब्लम बना दिया है। जैसे इम्पोर्ट ड्यूटी मतलब टैक्स बढ़ा दिए हैं, टैक्स बढ़ा दिया है तो ये ट्रेड में बहुत बड़े प्रभाव डाला है।
ഇടയ്ക്കൊന്ന് ടച്ച് ചെയ്തേക്കണേ.
The US was also industrial country most severely affected by the depression. US को जैसे ये तो ऑलरेडी एक इंडस्ट्रियल कंट्री हो गया है, तो, तो ये इंडस्ट्री सारा टूट गया है तो उसी के प्रभाव ज़रूर हो गया है, यूएस में भी इसी का प्रभाव हो गया है। The fall of price in the prospect of depression, US bank had also slashed domestic lending and called back loans. Farms could not sell their harvest. Household were ruined and business collapsed. और इस तरह जो प्रॉब्लम फेस करने लगा यूएस बैंक सब अपनी लोन वापस लेने का प्रयास कर रहा था और Could not sell their harvest, अपनी प्रोडक्ट प्रोडक्शन नहीं तो जो हार्वेस्ट इनकी जो फसल है वो बेच नहीं पाया। हाउस होल्ड वेयर रुइंड, जैसे हाउस होल्ड इनकम सब ये जैसे एग्रीकल्चरल एरिया इनकम ये सब क्या है, अपनी सामान बेच नहीं पाएगा तो क्या हो गया है, घर का पूरे समझ, काम फंस जाते हैं, रुक जाते हैं। और देखिए the U S not repay that had borrowed and were forced to give up their homes, cars and other consumer durables. जैसे लोन लेकर के इन लोग अपने घर बनाने की कोशिश किए थे, गाड़ी खरीदे थे, सामान खरीदे थे, ये सब वापस जमा नहीं कर पाए हैं तो बहुत लोगों को अपनी घर गाड़ी सब छोड़ना पड़े। मतलब उन लोगों को बहुत काम जो शुरू किया था वो कंप्लीट नहीं कर पाए हैं। बहुत लोग गाड़ी ले लिए थे लोन पर, उधार पैसा लोन पर, जैसे हम लोग कहते हैं कि किस्त पर गाड़ी ले गए तो ये सब वापस जमा नहीं कर पाया तो वो सब नुकसान हो गया है। और as unemployment is over, people long distance looking for any work they could find. और आदमी लोगों को बहुत मतलब अनएम्प्लॉयमेंट शुरू हो गया है, काम नहीं है तो दूर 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 अपनी घर चलाने के लिए काम खोज कर कर ये लोग दूर दूर जाने लगे हैं। और जैसे unable to recur investment, collect loans and repay depositors, thousands of bank and bankrupt and were forced to close. बहुत सारे बैंक जैसे जो पैसा लोन पे दे दिया था लेकिन वापस नहीं मिल पा रहा था तो बैंक कोलैप्स हो गया है, बहुत सारे बैंक क्लोज करना पड़े हैं। The number of phenomenal four nearly four thousand banks had closed and one thousand one one lakh ten thousand companies had collapsed. ये जो चार हज़ारों बैंक बंद करना पड़े हैं और एक लाख दस हज़ार से अधिक कंपनियां बंद हो गया, कोलैप्स्ड हो गया है। इन मतलब recovery was under the most industrial countries but Great Depression's wider effect on society, political and international relation and on people's mind proved more enduring. देखिएगा ये प्रॉब्लम मतलब ग्रेट डिप्रेशन की इफेक्ट बहुत वाइड था और ये तो सोसाइटी में, पॉलिटिक्स में, इंटरनेशनल रिलेशन में सब इसी के प्रभाव पड़ा है। Then 3.5 India and the Great Depression.
द इम्पैक्ट मतलब ये ग्रेट डिप्रेशन का इम्पैक्ट हमारे इंडिया में क्या हुआ है, नहीं तो कैसे हुआ है, इसके बारे में देखिएगा। इसमें उस समय हमारा इंडिया तो कॉलोनियल इंडिया कहता था, मतलब ब्रिटिश के अंडर में थे। और ये colonial India had become an exporter of agricultural goods and importer of manufacturers. The depression immediately affected Indian trade. India's export and import nearly halved between 1928 and 1934. As international prices crashed, prices in India also plunged. Between 1920 and 1934, wheat prices in India fell by 50%. और हमारा इंडिया ये उस समय जो कॉलोनियल इंडिया था, ये हमारा इंडिया एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट का एक एक्सपोर्टर था। मतलब इंडिया से एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट एक्सपोर्टिंग किया जाता था और जो मैन्युफैक्चरिंग गुड्स को इंडिया के लिए इंपोर्ट करते थे। लेकिन 28 से लेकर के 34 तक जो टाइम था, उस समय के अंदर ये प्रोडक्शन सॉरी ये एक्सपोर्टिंग एंड इंपोर्टिंग दोनों में क्या हो गया, हाफ हो गया है। पहले जितना चलता था उसका हाफ हो गया। आज इंटरनेशनल प्राइसेस क्रैश्ड, इस तरह इंटरनेशनल प्राइसेस कम हो गया है तो इंडिया में भी जो एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट सब था उसी का भी दाम कम हो गया है। बिटवीन 1928 से लेकर के 34 तक जो टाइम था उसमें का उसके अंदर जो वीट की प्राइस हाफ हो गया है, बीस वीट की प्राइस हाफ हो गया। और इस पे ज़्यादा प्रॉब्लम जो हुआ है अर्बन रूरल्स ड्वेलर्स का नहीं, रूरल एरिया का, क्योंकि रूरल एरिया रूरल लोग फार्म से रिलेटेड मीन्स फार्मर्स ज़्यादा प्रॉब्लम को इन लोगों को फेस करना पड़े हैं। Though agricultural prices fell sharply, the colonial government refused to reduce revenue demand. Peasant producing for the world market were the worst hit. क्योंकि अर्बन जो टाउन एरिया में रहने वाले को यही प्रॉब्लम उतना समझ में नहीं आए, लेकिन गांव की मीन्स विलेज एरिया में इसी प्रॉब्लम ज़्यादा फंस गया है। क्योंकि इसका कारण जैसे एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट की प्राइस बहुत कम हो गया है, हाफ हो गया है, लेकिन सरकार ने जो एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस जो होता था उसी का रेवेन्यू कम करने के लिए तैयार नहीं हुआ था, इसीलिए पीसेंट लोग बहुत बड़े प्रॉब्लम में फंस गए थे। और जैसे इसकी एग्जाम्पल है बंगाल की जूट प्रोड्यूसर्स, जैसे जूट की बोरा बनता था, ये बोरा एक्सपोर्ट के लिए, सामान एक्सपोर्टिंग के लिए जो बोरा चाहिए थे, जैसे वो एक्सपोर्टिंग हाफ हो गया है तो फिर इसका जो गन्नी बैग नहीं तो बोरा का भी ज़रूरत नहीं हुआ है। मतलब इनकी इसका प्रोडक्शन क्या हो गया है, जैसे सिक्सटी परसेंटेज कम हो गया है। और इसीलिए peasant who borrowed in the hope of better times और increase output in the hope of higher income faced over long prices and fell deeper and deeper into debt. जैसे जूट की बोरा जो लोग बना, जूट की खेती करते थे उसी से बोरा बनता था। ये एक्सपोर्ट का ज़रूरत है नहीं, मतलब एक्सपोर्ट का हाफ हो गया है तो उसके अनुसार ये बोरे का भी डिमांड हाफ हो गया होगा। तो लेकिन ये अच्छे सामान की दाम कम हो गया है तो हम प्रोडक्शन ज़्यादा कर देंगे ये, और उससे इनकी हमारे जो खर्चा मेंटेन कर सकते हैं, यही सोच करके किसान ने अच्छा खासा खेती किया था। लेकिन ये दाम इन लोग को इतना टूट तो मतलब इतना बिजनेस इतना टूट गया है कि पूछिए मतलब ऐसे ही, क्योंकि इन लोग बहुत ज़्यादा डीप डेप्ट में चले गए हैं, बस मतलब बहुत बड़े कर्ज में चले गए हैं। मतलब जो जूट प्रोड्यूसर्स किसान लोग रोने लगे हैं। देखिए इसमें दिखा दिया होगा, grow more jute brothers with the hope of greater cash cost and debt of jute will make your hopes get dashed. When you have spent all your money and got the crop off the ground, traders sitting at home will pay only rupees five a man. और देखिएगा उस समय की प्रॉब्लम के बारे में लिखा गया है। Then across the India peasants indebtedness increased. उस तरह पूरे इंडिया की किसान लोगों का कर्ज बढ़ गया है। They used up their savings, उन लोगों का अपना पूरे सेविंग्स छूट गया है, पूरा संपत्ति मतलब पूरा ये लोग जो जमा कर कर रखा था पहले से वो सब खत्म हो गया। Mortgaged lands and sold whatever jewellery and prices precious metals they had. और ये लोग अब धीरे धीरे ऐसे कर्ज में चले जाने शुरू हो गया है। तब तक इनके पास जितना संपत्ति था वो गोल्ड था, ज्वेलरी था, वो सब धीरे धीरे निकाल के बेचना शुरू कर दिए हैं। इसलिए कहते हैं कि जो डिप्रेशन ईयर्स में India became an exporter of precious metal, notably gold. उस समय जो ग्रेट डिप्रेशन में चले गए थे सब, तो उस समय इंडिया में से एक्सपोर्टिंग करने वाले एक वस्तु हो गया गोल्ड। आप लोग सोचिए तब कितना इसका आ, उस समय सब लोगों बेच दिया है कि अब आदमी लोगों के पास जितना संपत्ति था पूरा ऐसा बेचना पड़े।
और इस तरह जो ग्रेट डिप्रेशन का समय था उस समय जो महात्मा गांधी ने सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट शुरू किए थे। The rebuilding of economy, then point number four. नहीं, फर्स्ट वर्ल्ड वार के बारे में ऑलरेडी हम लोग कहे हैं कि second world war, second world war और उसकी कैसे हुआ, देखिएगा। The First World War broke out near to two decades after the end of the First World War. It was fought between the Axis power and the Allies. <clears throat> और सेकंड फर्स्ट वर्ल्ड वार ख़त्म होकर के टू डिकेड के बाद, मतलब दो दशाब्द के बाद फिर सेकंड वर्ल्ड वार शुरू हुआ है। और ये सेकंड वर्ल्ड वार में भी टू ग्रुप हो गया। फर्स्ट ग्रुप को एक्सिस पावर कहते हैं, जर्मनी, जापान और इटली। और जो सेकंड ग्रुप को एलाइज कहते हैं, एलाइज मैंने British, Britain, France, Soviet Union and US, मतलब Britain, France, Russia and America. It was a war waged for six years of many front in places over land, on sea, in the air. और ये युद्ध कंटिन्यू हो गया छः साल, और ये तो ज़मीन पर, समुंदर में और आसमान में सब जगह इसी का मतलब यही इसकी वार कंटिन्यू हो गया है। On once again death and destruction was enormous. At least 60 million people or about 3 percentage of the world's 1939 population are believed to have been killed directly or indirectly as a result of the war. Millions more than were injured. और उस 1939 की पॉपुलेशन के अनुसार देखें तो पूरे वर्ल्ड की पॉपुलेशन का थ्री परसेंटेज लोग इस युद्ध में मारे गए हैं। और युद्ध के फ्रंट में और जैसे आ, मतलब इस युद्ध के कारण से ही more than sixty million people उस समय का, मतलब पूरे पॉपुलेशन का थ्री परसेंटेज उस युद्ध में मर गए थे। और इस युद्ध के कारण से most of the death took place outside the battlefield, क्योंकि इस युद्ध में आ, कहते कि सिविलियंस दान सोल्जर्स डाइड, क्योंकि जो सोल्जर्स से ज़्यादा पीपल मरे हैं, लोगों ने मर गए हैं। इसका कारण क्या है कि बम्बार्डमेंट से और मिलिट्री आर्टिलरी अटैक से, सब यही सब कारण से जो जितने सैनिक लोग मर गए उससे ज़्यादा जो सिविलियंस मरे हैं।
The war caused an immense amount of economic devastation and a social disruption. Reconstruction promised to be long and difficult. देखिएगा क्योंकि पूरे vast part of Europe, Asia were devastated and several cities were destroyed by aerial bombardment and relentless artillery attack. और बहुत सारे सिटीज़ एकदम बर्बाद हो गया, सिटीज़ को डिस्ट्रॉय किया गया और बहुत सारे लोग मर गए हैं यही सेकेंड वर्ल्ड वार की। देखिएगा इसे, और इसी वार के कारण से एक बहुत बड़े इकोनॉमिक प्रॉब्लम भी बन गया है और ये प्रॉब्लम सोल्व करना problem to be long and difficult. और ये two crucial influence shaped post war instruction reconstruction कहते हैं। जैसे फर्स्ट वर्ल्ड वार के बाद यूएस ने बहुत बड़े पावर बन गया, लेकिन सेकंड वर्ल्ड वार के बाद Russia become the means dominance power. First world war के बाद अमेरिका बिकम ए डोमिनेंस पावर कहते हैं, डोमिनेंट हो गया, और सेकंड वर्ल्ड वार में यूरोप। फर्स्ट फोर्थ पॉइंट का first point, fourth point one, post war settlement and Bretton Wood institutions. इसमें पोस्ट वार, वार के बाद ये सेटलमेंट कैसे हुआ है और ये ब्रेटन वुड इंस्टीट्यूशंस के बारे में। Economists and politicians drew two key lessons from inter-war economic experience. ये वार एक्सपीरियंस मतलब इंटर वार इकोनॉमिक एक्सपीरियंस से इकोनॉमिस्ट और पॉलिटिशियन लोग टू की लेसन्स, दो सीख। First, an industrial society based on mass production cannot be sustained without mass consumption. जैसे कितना भी प्रोडक्शन होता है उसके अनुसार कंजम्पशन भी होगा तब इकोनॉमिक डेवलपमेंट होगा। फर्स्ट लेसन इन लोगों वही सीखा है। But to ensure mass consumption there was a need for high and stable income. Incomes could not be stable if employment was unstable. Thus, stable income also required steadily full employment.
इसका एक लेसन ये लोग एक वार के बाद की प्रॉब्लम से लोग दो बात सीखा है उसमें कि फर्स्ट बात को, फर्स्ट पॉइंट को ऐसे ही बोल सकते हैं, इन इकोनॉमिकल सोसाइटी, इंडस्ट्रियल सोसाइटी जो मास प्रोडक्शन में बेस किया हुआ एक इंडस्ट्रियल सोसाइटी को सस्टेन करना है, मतलब आगे बढ़ना है तो उसके अनुसार प्रोडक्शन के अनुसार जो कंजम्पशन भी, उपभोग भी बढ़ना है। अगर उपभोग उस तरह बढ़ाना है तो आदमी लोगों को स्टेबल इनकम चाहिए। जब तक इनके पास अच्छे इनकम मतलब स्टेबल इनकम नहीं है तो इनका जैसे उपभोग भी उस तरह नहीं बढ़ेगा। इसलिए इनकम बढ़ाने के लिए अनएम्प्लॉयमेंट की प्रॉब्लम को क्या करना है, सॉल्व करना है। ये तो फुल्ली एम्प्लॉयमेंट हो जाएंगे तब इनका पास स्टेडीली इनकम होगा, स्टेबल इनकम होगा। अगर स्टेबल इनकम होगा तब आदमी ने सामान भी मतलब अच्छा अच्छा प्रोडक्शन जो प्रो, प्रोडक्ट की कंजम्पशन भी कर सकते हैं। मतलब उपभोग बढ़ना है तो उसके अनुसार इनकम बढ़ना है, इनकम बढ़ना है तो उसके एक फुल्ली एम्प्लॉयमेंट होना चाहिए। तो यही एक बात ये लोग सीख लिए हैं। और second lesson, countries economic link with outside world. The goal of full employment could only be achieved if government had power to control flow of good, capital and labor. Second बात तो यही होता है, अगर एक गवर्नमेंट को कंट्रोल होना चाहिए कि इसमें प्रोडक्ट की दाम और फ्लो ऑफ गुड और कैपिटल एंड लेबर ये सब में के ऊपर गवर्नमेंट का कंट्रोल रहेगा तब क्या होगा, एक ये, ये फुल्ली एम्प्लॉयमेंट करा सकते हैं। इसका मतलब ये, हम्म, ये लोग यही किया है। The aim of the post war international economic system was to preserve economy, full employment in industrial world. जैसे इकोनॉमी, इकोनॉमी को प्रिजर्व करना है, नहीं तो स्टेबल, स्टेबल बनाना है तो मतलब स्टेबिलिटी करना लाना है तो उसके लिए क्या कर सकते हैं ये लोग सोचने लगे हैं। इसके लिए United Nations Monetary Fund and Financial Conference held in 1944 at Bretton Woods in New Hampshire, USA. USA में ब्रेटन वुड्स में एक मीटिंग हुआ है, वो एक कॉन्फ्रेंस हुआ है और उसी कॉन्फ्रेंस को ब्रेटन वुड्स कॉन्फ्रेंस कहा जाता है।
और ये ब्रेटन वुड कॉन्फ्रेंस में established the International Monetary Fund. आज हम लोग सुनते हैं कि IMF, International Monetary Fund, ये इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का स्थापना हुआ है। इसको हम जो मीटिंग में, इस मीटिंग को द ब्रेटन वुड्स कॉन्फ्रेंस कहा जाता है। ये आईएमएफ, आईएमएफ स्थापना हुआ है कि to deal with external surplus and deficit of its members nations. The International Bank of Reconstruction and Development, popularly known as World Bank. ये दो <clears throat> संस्था का स्थापना हुआ है, World Bank and IMF का। The IMF and the World Bank are referred to the as Bretton Woods institutions और समटाइम्स ब्रेटन वुड्स टिन्स कहा जाता है। The post-war international economic system is also often described as the Bretton Woods system. <coughs> So ये दोनों संस्था को ब्रेटन वुड्स टिन्स बोला जाता है, नहीं तो ब्रेटन वुड्स इंस्टीट्यूशंस भी कहते हैं। The IMF and World Bank commenced financial operations in 1947. Decision making in these institutions is controlled by the Western industrial power. The US has an effective right of veto की और IMF and World Bank decisions. जैसे कंट्री देश के बीच में, मतलब यही इसमें का मेंबर नेशन के बीच में का प्रॉब्लम को सोल्व करने के लिए यही दोनों संस्था फॉर्म किया गया है। और मतलब ये इनकी जो मेंबर है उसमें का डेफिसिट इनकम है, नहीं तो सरप्लस इनकम है, उसके अनुसार इनका इन लोग को हेल्प करने के लिए, मतलब इनकी मेंबर नेशन को हेल्प करने के लिए तैयार होकर के बनाया हुआ दो संस्था है, आईएमएफ एंड वर्ल्ड बैंक। इसमें सबसे ज़्यादा पावरफुल कंट्री था यूएस, और ये यूएस को वीटो पावर भी था वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ की जो डिसीजन में। और ये इन आईएमएफ का ये काम होता है, the system is linking national currencies and monetary system. The Bretton Woods system was based on fixed changes exchanges rate. ये वर्ल्ड कंट्रीज का, वर्ल्ड का आपस में लोगों को जो करेंसी का एक्सचेंज होता है उसको, उसके लिए एक सिस्टम ये लोगों बना दिए हैं, मतलब एक रेट में एक्सचेंज रेट बना करके उसके अनुसार आपस देश को आपस में अपनी अपनी करेंसी का एक्सचेंज करने का नियम बना दिया है। और Currencies, for example Indian rupee, were pegged to the dollar at a fixed exchange rate, और the dollar itself was anchored to gold at a fixed price of 35% per ounce of gold. और उस तरह एक डॉलर की दाम गोल्ड की दाम के अनुसार लगा दिए और उसके अनुसार इंडियन रुपीज़ को एक्सचेंज करने के लिए एक फिक्सड रेट लोग लगा दिए हैं। यही आईएमएफ का काम हो गया है। <clears throat> Then the early post war years. The Bretton Woods system inaugurated an era of unprecedented growth of trade and income for the Western industrial nations and Japan. और ये इस तरह जो ब्रेटन वुड सिस्टम बना दिया है तो ये एक नया एरा का शुरुआत हुआ है और उसके अनुसार ट्रेड की ग्रोथ और इनकम ये दोनों वेस्टर्न इंडस्ट्रियल नेशंस को और जापान को यही ज़्यादा इसी का फ़ायदा उठाए लोग। World trade grew annually at over eight percentage, इसलिए वर्ल्ड ट्रेड एट परसेंट से बढ़ गया है जैसे नाइनटीन फिफ्टी से लेकर के नाइनटीन सेवेंटी तक, एंड इनकम और nearly five percentage. The growth was also mostly stable without large fluctuations. बहुत बड़ा फ्लक्चुएशंस नहीं हुआ है, एक स्टडीली इनकम भी बड़ा बढ़ गया है और उस तरह ट्रेड भी बढ़ गया है। The next point, decolonisation and independence. और जैसे सेकेंड वर्ल्ड वार ख़त्म हो गया है तो धीरे धीरे large part of the world were still under European colonial rule. Over the next two decades, most colonies in Asia and Africa emerged as free, independent nations. They were, however, जैसे सेकेंड वर्ल्ड वार ख़त्म हो गया है तब तक जो बहुत सारे कंट्री ऐसे इंग्लैंड की गुलामी में थे, लेकिन दस साल के अंदर बहुत सारे countries over the next two decades, next दो दशाब्द के मतलब बीस साल के अंदर बहुत सारे एशिया और अफ्रीका के बहुत सारे कंट्री अपना इंडिपेंडेंट नेशन हो गया है, मतलब अपने अपनी आज़ादी प्राप्त कर लिए हैं। और IMF and World Bank were designed to meet the financial need of the industrial countries. जैसे बहुत सारी इंडस्ट्रियल कंट्रीज़ को जो जो इंडस्ट्रियल कंट्री था उसी में का ज़रूरतों को पूरा करने के लिए जैसे आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक बहुत नया नया प्लान्स बना दिए हैं।
और वो लोग भी एक चैलेंज जैसे poverty and lack of development in the former colonies, ये पहले वाले जो कॉलोनीज था उसी में जितने पॉवर्टी की प्रॉब्लम था और लैक ऑफ डेवलपमेंट का जो जो विकास नहीं हुआ था उन लोगों को आगे बढ़ाने के लिए ये लोग भी बहुत नया नया प्लान्स बना दिए हैं। But Europe and Japan rapidly rebuilt their economies. They grew less dependent of on the IMF and the World Bank. Thus, from, from the late 1950s, the Bretton Woods institutions began to shift their attention more towards developing countries. और इस तरह 1950s के जो <clears throat> बाद ब्रेटन वुड इंस्टीट्यूशंस जैसे आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक, ये दोनों, इसका यूरोप और जापान, यूरोप और जापान है तो ये रैप बहुत जल्दी से अपना रीबिल्ड कर दिए हैं, एक अपना इकोनॉमी को रीबिल्ड कर दिए हैं विदाउट द हेल्प ऑफ ये आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक। ये आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक का हेल्प का बिना ये लोग अपनी इकोनॉमी को रीबिल्ड कर दिया है। इसलिए यही दोनों संस्था क्या किया है, जो डेवलपिंग कंट्रीज कौन कौन सा था, मतलब जो डेवलपमेंट नहीं हुआ है उसी कंट्री का हेल्प करने के लिए वो लोग अपना लक्ष्य को टर्न कर दिए हैं, अटेंशन को ज़्यादा उस पर लगा दिए हैं। और नेक्स्ट देखिएगा, Large corporations of the world, powerful countries, for example the US, also often managed to secure rights to exploit developing countries' natural resources very cheaply. और जैसे डेवलपिंग कंट्रीज की नेचुरल रिसोर्सेज को एक्सप्लॉइट करने के लिए लोग बहुत सारे कंट्रीज तैयार थे उसमें, जैसे US. At the same time most developing countries did not benefit from the vast growth of western economies experience in 1990, 1950 and 1960. Therefore, they organized themselves as a group, Group 79 means और G77. <clears throat> और वेस्टर्न इकोनॉमीज वो 1950s एंड 1960 में आ, ये लोगों एक ऑर्गेनाइजेशन बना दिया है जी सेवन कंट्रीज और जी सेवेंटी सेवन कंट्रीज कहा जाता है इसको। To demand a new international economic order.
And they meant a system that would give them real control over their natural resource, more development assistance, fairer prices for raw materials and a better access to for their manufactured goods in developed countries market. और इन लोगों सब मिल करके, मतलब जो डेवलपिंग कंट्रीज मिल करके एक संस्था जैसे फॉर्म बना, एक ग्रुप बना दिया है, इसको group of seventeen seven means G seventy seven countries बोला जाता है। इन लोग का उद्देश्य यही था, जैसे जो डेवलप्ड कंट्रीज आकर के हाँ, जो हाँ, इन लोगों का जो नेचुरल रिसोर्सेज को इसी तरह कम रेट में एक्सप्लॉइट करने से बचाना है, और इन लोगों के जो प्रोडक्ट हैं इसको अच्छा प्राइस, मतलब इन लोग जो प्रोडक्ट बना दे रहा है, मतलब रॉ मटेरियल बना दे रहा है, उसको अच्छे दाम मिल जाए। And better access for their manufactured goods, और इनका जो कंपनियां बनाते हैं, नहीं तो इनकी जो आउटपुट है मार्केट में, इनको अच्छे वर्ल्ड मार्केट में अच्छा दाम मिल जाए, यही सोच करके इसके लिए ये लोग एक कंपनी, सॉरी एक संस्था, मतलब एक ग्रुप बना दिया, इसको जी सेवेंटी सेवन कहते हैं। और four point four, end of Bretton Woods and the beginning of globalization.
बीस घंटे में आते हैं।
जी
आजाद सर आए हैं।
point number four point four, the end of Bretton Woods and the beginning of globalization. और ये ब्रेटन वुड्स की मीन्स I am F और वर्ल्ड बैंक की इम्पोर्टेंस, नहीं तो इन लोग ज़्यादा कहाँ कहाँ अपने प्रभाव पड़ पड़ दे रहा था, उसी से प्रभाव धीरे कम हो करके जो ग्लोबलाइजेशन में कैसे चेंज हुआ है इसके बारे में देखिएगा। From nineteen sixties the rising cost of its overseas involvement weakened the US finances and competitive strength. The US dollar now no longer commanded confidence at the world's principal currency. It could not maintain its value in relation to gold. This eventually led to the collapse of the system of fixed exchange rate and the introduction of a system of floating exchange rate. जैसे धीरे धीरे नाइनटीन सिक्सटी हो गया है तो rising cost of its overseas involvement weakened the US finance and competitive strength. ये जो यूएस की स्ट्रेंथ और उसी का पावर को थोड़ा वीक कर दिया है, मतलब कमज़ोर बना दिए हैं। द यूएस डॉलर, इसे ये लोग यूएस डॉलर को एक फिक्सड एक्सचेंज रेट रखा था, लेकिन ये फिक्सड एक्सचेंज रेट जो डॉलर का दाम जैसे रखा था, लेकिन वो गोल्ड की बराबर नहीं हो रहा था, इसी से कोलैप्स हो गया है। इसलिए fixed rate change exchange rate को इन लोग उनको इसको क्या किया है, चेंज करना पड़े हैं। From the nineteen seventies international financial system also changed in important ways. International exchange system भी import financial system, international financial system changed. इसका कारण यही है कि देखिएगा, developing countries could turn to international institutions for loan and development assistance, but now they were forced to borrow from western commercial bank and private lending institutions. This led to a periodic debt crisis in the developing world and lower income and increased poverty, especially in Africa and Latin America. जैसे पहले लोग जो लोन लेता था उस तरह वेस्टर्न कमर्शियल बैंक से और प्राइवेट इंस्टीट्यूशन से लोन लेना पड़े हैं, लोन लेना शुरू कर दिए हैं। इसी से एक पीरियोडिक डेप्ट, डेप्ट मतलब एक कर्ज की प्रॉब्लम शुरू हुआ है, मतलब जो डेवलपिंग कंट्री में। और दूसरी बात है कि ये lower income and increasing poverty, जैसे इन लोग का इनकम कम है और जो पॉवर्टी तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, ये सब स्पेशली हमें अफ्रीका और लैटिन अमेरिका जैसे कंट्री में ये प्रॉब्लम बढ़ गया था। और the industrial world was also hit by unemployment that began rising the 1970 to 1990. From the MNCs also began to shift production operation to low wage Asian countries. और इसका अनएम्प्लॉयमेंट के कारण था क्योंकि बहुत बड़े मल्टीनेशनल कंपनीज क्या किया, अपनी प्रोडक्शन बहुत बड़े बड़े कंट्री से को छोड़ करके जो जहाँ लो वेज पे, मतलब मजदूरी जो एशियन कंट्री में जो कम कम रेट में काम करा सकते हैं, उसी तरह कंट्री में ये बहुत सारे मल्टीनेशनल कंपनी से अपना फैक्ट्री लगाना शुरू कर दिए हैं, क्योंकि ये लो वेज प्रॉब्लम से। और बड़े बड़े कंपनी है तो मतलब बड़े बड़े डेवलप्ड कंट्रीज है तो वहाँ पे लेबर मिलना भी कि जो वहाँ के अनुसार लेबर को वेजेस मजदूरी देना पड़ेगा। और जैसे अनडेवलप्ड कंट्री है उसी तरह कंट्री में वेज लेबर को मिलने में भी कोई मुश्किल नहीं है और वहाँ की वेज भी मजदूरी भी बहुत कम है। इसलिए बहुत सारे कंपनियाँ क्या किया है, बड़े कंट्री को छोड़ करके जैसे छोटे छोटे देश में, मतलब जो अनडेवलप्ड कंट्रीज़ में अपनी फैक्ट्री लगाना शुरू कर दिए हैं। इसी के चलते एक अनएम्प्लॉयमेंट की प्रॉब्लम शुरू हो गया है। और और नेक्स्ट वो wages were relatively low in countries like China, जो चाइना जैसे कंट्री में वेजेस बहुत कम था। Thus they became attractive destinations for investment by foreign MNCs. इसलिए यही सब बहुत बड़े बड़े फॉरेन कंपनियाँ, मल्टीनेशनल कंपनी को अट्रैक्ट कर दिया है, क्योंकि वहाँ जाएगा तो लो वेज में काम करने के लिए बहुत सारे लोगों को मिलेगा। इसलिए बहुत बड़े बड़े M N Cs means multinational companies अपनी मार्केट के जैसे अपनी इंडस्ट्री लगाने के लिए जैसा जो लो वेजेस कंट्री को सिलेक्ट कर दिए हैं। इसकी आप लोग देखते हैं क्योंकि TVs, mobile phone and toys in this made in China, इस कारण से ही ऐसे हम लोग देखते हैं टीवी हो गया जैसे ये सब मेड इन चाइना का, क्योंकि वहीं से जा वहीं वेजेस बहुत कम है, पॉपुलेशन तो बहुत ज़्यादा है, वहीं काम करने के लिए बहुत लोगों को मिलेगा, यही सोच करके लोग
अपलोड आजाद सर हाँ? आजाद सर।
लो वेजेस में इसलिए का अपन कंपनी लगा सकते हैं। इसलिए बहुत बड़े बड़े मल्टीनेशनल कंपनी से अपनी कंपनी को वहाँ पर लगा दिए हैं। और इसीलिए the relocation of the industry to low wage countries stimulated world trade and capital flows. In the last two decades, the world's economic geography has been transformed as countries such as India, China and Brazil have undergone rapid economic transformation. और इस तरह ये ट्रांसफॉर्मेशन किया है, जैसे हाई वेज कंपनी से लो वेज कंट्री में वर्ल्ड कैपिटल फ्लो होने शुरू कर दिया है, तब उसके अनुसार उसी कंट्री का इकोनॉमिक सिस्टम में भी बदलाव लाए हैं। और इसी पे आपको समझ में आ जाएगा, जैसे जो अच्छे कम वेज में काम करने के लिए लोग तैयार हो जाते हैं तो वहाँ पे कंपनी लगाने के लिए बहुत बड़े बड़े मल्टीनेशनल कंपनियाँ अपनी इंडस्ट्री लगा दिए हैं और उसके साथ वहाँ पे प्रोडक्शन बढ़ जाता है तो उसी कंट्री को भी कुछ फ़ायदा है। और उस तरह इंडिया, चाइना, ब्राज़ील जैसे कंपनियाँ कंट्री में इस तरह जो इकोनॉमिक ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है, मीन्स रीलोकेशन ऑफ इंडस्ट्री, ये इंडस्ट्री का रीलोकेशन जैसा कंट्री को बहुत बड़े बड़े हेल्प कर दिया है। देखिए in the two last decades world's economic geography has been transformed. पूरे वर्ल्ड की इकोनॉमिक history मीन्स पूरे वर्ल्ड की इकोनॉमिक का, पूरे वर्ल्ड की इकोनॉमी ही चेंज हुआ है। जैसे इंडिया, चाइना एंड ब्राज़ील जैसे सब अंडरगोन रैपिड इकोनॉमिक ट्रांसफॉर्मेशन, बहुत जल्दी से लोग ऐसे इकोनॉमिक ट्रांसफॉर्मेशन को प्राप्त कर लिया है।
और इस लेसन से आप लोग इतना तो समझ तो मीन्स ये सेकंड पार्ट के फर्स्ट वर्ल्ड वार और उसकी बाद की प्रॉब्लम्स वर्ल्ड में क्या क्या प्रॉब्लम हुआ है, इसी प्रॉब्लम को वर्ल्ड कैसे इसको रीबिल्ड कर दिया है, इकोनॉमी के इकोनॉमी को कैसे रीबिल्ड कर दिया है। और second world war second world war के बाद क्या क्या समस्या हुआ है और उसी प्रॉब्लम को लोग कैसे सॉल्व कर दिया है। ये वर्ल्ड वार के बाद जो इम्पोर्टेंट संस्था फॉर्म किया गया IMF and IMF means International Monetary Fund और वर्ल्ड बैंक, ये दोनों पूरे वर्ल्ड इकोनॉमी को कैसे कैसे हेल्प कर दिया है, इसके बारे में हम लोग इस पार्ट में बढ़े हैं। और आप लोग ये वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक करिएगा और इसके बाद वीडियो को सब्सक्राइब करिएगा हमारे चैनल को। Thank you.